अभी बिंग इमेज क्रिएटर के द्वारा कोई भी फ़ोटो क्रिएट करना चाहते हो तो इसके लिए आपको बिंग इमेज क्रिएटर पर यानी माइक्रोसॉफ्ट डिजाइनर पर एक अकाउंट क्रिएट करना होता है, तभी आप बिंग इमेज क्रिएटर का एप्लीकेशन या फिर वेबसाइट आप यूज कर पाओगे। तो गाइस आज मैं आपको यही बताने वाला हूं कि कैसे आप बिंग इमेज क्रिएटर ऐप या फिर उसके वेबसाइट पर अपना अकाउंट कैसे क्रिएट कर पाओगे, आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ। सो गाइस video बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, इसलिए video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चाहे आप बिंग इमेज क्रिएटर के ऐप पर जाकर अपना अकाउंट क्रिएट करें या फिर इसके वेबसाइट पर जाकर अपना अकाउंट क्रिएट करें, बात एक ही होता है। तो गाइज आज मैं आपको इसके ऐप पर जाकर यानी बिंग इमेज क्रिएटर यानी माइक्रोसॉफ्ट डिजाइनर के ऐप पर जाकर अकाउंट कैसे क्रिएट किया जाता है, आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ। दोस्तों अगर आप वेबसाइट से अकाउंट क्रिएट करना चाहते हो तो इसके लिए आपको गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। फिर यहाँ पे आपको टाइप करना है बिंग इमेज क्रिएटर, फिर सर्च कर देना है। अब आपको यहाँ पे image creator from Microsoft Designer का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद गाइज आपको यहाँ पे ज्वाइन एंड क्रिएट पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पे sign in with a personal account पे क्लिक करके आप यहाँ से इसे क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन गाइज अगर आप ऐप से करना चाहते हो, जैसे कि मैं आपको बताने वाला हूं कि ऐप से आप अपना अकाउंट कैसे क्रिएट करोगे, तो इसके लिए गाइज यहाँ पे आपको Bing chat with A I and GPT का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। चाहे तो आप अपने प्ले स्टोर पर जाके बिंग टाइप कीजिएगा, फिर सर्च कीजिएगा, तो गाइज ये वाला एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा। तो इसके बाद आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद गाइज सबसे पहले आपको इसको ओपन करना होता है। इसका अकाउंट क्रिएट करने के बाद जब आप इसे ओपन कीजिएगा तो गाइज आपको कुछ परमिशन अलाउ करना होता है, तो यहाँ पे अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद गाइज आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। फिर गाइज यहाँ पे आपको साइन इन का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा, इसके बगल में होगा साइन इन, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज जब आपको यहाँ पे करना क्या होता है, यहाँ पे आपको अपना फ़ोन नंबर या फिर अपना ईमेल आईडी ऐड करना होता है। तो गाइज यहाँ पे मैं अपना ईमेल आईडी ऐड कर देता हूँ। आप चाहें तो अपने फ़ोन नंबर से अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं या फिर अपने ईमेल आईडी से। तो गाइज यहाँ पे मैं अपने ईमेल आईडी से अकाउंट क्रिएट करने वाला हूँ। तो गाइज यहाँ पे मैं अपना ईमेल आईडी क्रिएट कर देता हूँ, सॉरी यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। ऐड करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको नेक्स्ट करना है। इसके बाद गाइज आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पे गाइज अपना पासवर्ड ऐड करना होता है। आपका पासवर्ड यहाँ पे गाइज आठ अंकों का या फिर आठ शब्दों का होना चाहिए, इससे कम का नहीं होना चाहिए। फिर यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देना है। अब आपको यहाँ पे गाइज अपना यूजर नेम ऐड कर देना है, फर्स्ट और लास्ट नेम यहाँ पे ऐड करना है, फिर नेक्स्ट कर देना है। अब आपको यहाँ पे गाइज अपना डेट ऑफ बर्थ ऐड करना है। आप यहाँ पे कोई भी डेट ऑफ बर्थ ऐड कर सकते हो। फिर यहाँ पे नेक्स्ट करना है। फिर यहाँ पे गाइज आपके ईमेल आईडी पर एक कोड जाएगा, एक ओटीपी जाएगा, जिसको आपको यहाँ पे ऐड करना होता है। तो गाइज यहाँ पे आपको अपने ईमेल आईडी को ओपन कर लेना है, यानी अपने जीमेल को ओपन कर लेना है। इसके बाद गाइज यहाँ पे थोड़ा सा रिफ्रेश कीजिएगा तो आपको एक ओ मिल जाएगा, एक नोटिफिकेशन यहाँ पे मिल जाएगा। तो गाइज यहाँ पे ये जो ओटीपी है आपको यहाँ पे फिलअप करना होता है। छः अंकों का ओटीपी आता है, आपको इसको यहाँ पे फिलअप कर देना है। फिर यहाँ पे गाइज आपको यहाँ पे नेक्स्ट करना होता है। नेक्स्ट करने के बाद गाइज आपके सामने थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा, फिर एक नया इंटरफेस आ जाएगा कुछ इस तरह से। तो गाइज यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेता है, आपको वेट कर लेना है। अब आपको यहाँ पे गाइज करना क्या होता है, एक कैप्चा मिलेगा, आपको इस कैप्चा को यहाँ पे ऐड कर देना है। चाहे तो आप यहाँ पे कैप्चा को ऐड कर दें, नहीं तो यहाँ पे आइडियो का ऑप्शन मिलेगा, आपको आइडियो पे क्लिक कर देना है। तो गाइज यहाँ पे जब आप प्ले कीजिएगा तो आपको एक नंबर बोला जाएगा, आपको उस नंबर को यहाँ पे ऐड करना होता है। लेकिन गाइज जो नंबर यहाँ पे अच्छे से सुनाई नहीं देता है तो मेरी मानिएगा यहाँ पे आपको विजुअल पे क्लिक करके अपना ओटीपी यहाँ पे सॉरी कैप्चा ऐड करना होता है। तो गाइज यहाँ पे कैप्चा ऐड करने में आपको कुछ नहीं करना है। तो गाइज कैप्चा ऐड करने के लिए आपको यहाँ पे नेक्स्ट बटन का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब आपको यहाँ पे गाइज बगल में जो आइकन है उसी साइड में इस आइकन को भी करना है। लेकिन गाइज यहाँ पे मैं बता दूँ कि अगर आप उल्टा सीधा मतलब गलत भी कर देते हो, अलग दिशा में कर देते हो, तब भी गाइज यह कैप्चा ऐड हो जाता है। यहाँ पे आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगा, आप कैसे भी कर देना, बस थोड़ा सा चेंज कर देना, फिर यहाँ पर आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करोगे तो आपका वेरिफिकेशन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे गाइज कुछ करना नहीं होता है, बस आपका अकाउंट क्रिएट हो गया है। अब आप इस एप्लीकेशन से या फिर इसी अकाउंट को वेबसाइट में लॉगिन करके आप आसानी से अपने फ़ोटो को क्रिएट कर सकते हो, अपने नाम वगैरह का फ़ोटो बना सकते हो। तो गाइज अगर आप भी अपने नाम का फ़ोटो बनाना चाहते हो स्पेशली होली वाला, तो गाइज मैंने इसके लिए ऑलरेडी एक video बना रखा है, जिसका लिंक मैंने video के डिस्क्रिप्शन में ऊपर आई बटन में दे रखा है, आप वहां पे देख सकते हो।